कैसे हैं दोस्तों, मोधियोशा को अपने अपोजिशन को निप्टाना बहुत अच्छी तरीके से आता है मोधियोशा ने पहले गुजरात में पोजिशन को निप्टाया और BGP में भी मोधियोशा ने अपने कॉम्ट्रीटर्स को निप्टा दिया और कुछ ऐसा ही अब नेशनल लेवल पर मोद्योशा कर रहे हैं मोद्योशा इनकी जो प्लैनिंग है इनका जो दिवाग है इसे समझना बहुत मुश्किल है और शायद इसी लिए इनके बहुत से फैसले बड़े अजीबों गरीब लगते हैं विसाल के तोर पर देखिये तो ये दूरप्पा किंग ओफ करनाटक रातो रात इनको मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटा दिया गया तो दूसरी तरफ देखिए दिविंदर फण नवीज ये मुख्यमंत्री रहे और इस मुख्यमंत्री को गंटों में उप्व मुख्यमंत्री बना दिया गया एक चीफ मिनिस्टर को महराष्ट का डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना दिया और वे भी अपने चेले के ही अंडर में और विजयरूपानी मोदियोशा के बेहत आस गुजरात के मुख्यमंत्री एक फोन पर विजयरूपानी और इनका मत्री मंडल और इनकी कैबिनेट एक फोन पर पूरी तरह बदल दी गई ऐसा फैसला शायदी कभी हुआ हो और ये जो है नरेंदर सिंग तोमर जिनके बेटे का वीडियो आजकल वायराल हो रहा है इनकी तो ऐसी किट बनाई है कि सपने में भी तोमर साब को आजकल मोदिय जी याद आते होंगे कहा तो केंद्रिय मंत्री और कहा इन से कहा गया कि जाओ विदाय का चुनाव लड़िये कहा तोमर साब भाब देख रहे हैं कि बीजेपी मैं मोदि शा के भाद नम्मर तीन बनने का लेकिन अब विदाय का चुनाव लड़ रहे हैं अब दोस्तों सुन रहे हैं कि मोदी जी फिर एक बड़ा अजीवो गरीफ फैसला लेने जा रहे हैं इस फैसले की चर्चा दिनली से लेकर लखना उतक है और ऐसा सुना जा रहा है कि मोदी जी चाहती हैं कि उत्तर प्रदेश के ताकत पर मुख्यमंत्री योगी आदे तिनात इस बार लोग सवा चुनाव में मैदान में उतरे हैं और योगी जी को गुरपपुर से चुनाव लड़वाने की तियारी हो रही है अब इसका मतलब क्या है अब यूँ थो दोस्तों मोदी जी और अमिशा के माइन को रीड करना बड़ा मुश्किल है लेकिन फिर भी इसका मतलब क्या है वो मतलब है कि योगी जी जो इस वक्त उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री है इनको लखनव से गुरपुर भीजा जाएगा और गुरपुर में ये अपरेल मही में चुनाव लड़ेंगे लोगसभा का चुनाव अगर जीत गए तो गुरपुर से गाड़ी फिर लखनव नहीं आए गुरपुर से गाड़ी सीधे पहुँचेगी दिली जी हाँ लोगसभा के सदस्व बनेंगे फिर से योगी आदित्ता अब ये जो अमिशा का प्लैन है इसका मतलब क्या है अब दोस्तों अगर ये प्लैन चानक्य के दिमाग में चल रहा है और चानक्य अगर इस प्लैन को एक्जेक्यूट कराना चाते है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब हम ये माने कि योगी जी को कुर्सी से उतारा जा रहा है क्या मुख्यमंत्री की कुर्सी से योगी आदित्ताक को उतारने की तियारी है और क्या इस कुर्सी पर अब अमिशा के शिश्य या अमिशा के साथी या सिपा सालार, केशव परसाद मौरे, OBC King of UP या OBC King of BJP केशव परसाद मौरे अब ने मुख्यमंत्री होंगे अगर केशव परसाद मौरे नहीं होंगे तो क्या फिर कोई और OBC चेरा मुख्यमंत्री बनेगा BJP का क्या योगी के छुट्टी होगी अब यह जो गुजरात लौबी वर्स योगी आदितनाथ है या यू कहें योगी वर्स अमिश्चा कि यह जो लड़ाई है यह कोई नई नहीं है लेकिन यहाँ पर जो नया एडिशन है जो नई चीज है वो यह है कि अमिश्चा चाहते हैं कि लोग सवच चुनाफ के बहानी योगी को किनारे कर दिया जाएगा और कुछ वर्स पत्रकार जो BJP को कवर करते हैं वो अब बताते हैं कि कुछ नेताओं से भी बात हो रही है इनका यह कहना है कि अगर अमिश्चा कैम का मानना है कि अगर योगी आदिनाट को अब हटाते हैं मतलब 24 के चुनाफ से पहले हटाते हैं तो BJP के वोटर में गलत मेसेज जाएगा और वैसे भी जब तक राम मंदिर का इनॉगरेशन या उद्गाटन नहीं हो जाता जब तक अमिश्चा कुछ नहीं करने वाले और इसके तुरंट बाद चुनाफ आ जाया और चुनाफ के बाद 2024 के बाद योगी आदिनाट को हटाना और भी जादा मुश्किल है क्योंकि 2024 में क्या होने वाला है यह तो मुदी और शाह खुद भी नहीं जानते बाहराल जैसा कि लोग कहते हैं जानकार कहते हैं कि अमिश्चा कैम को लगता है एक तरीका है जिससे योगी का हिसाब बराबर किया जा सकता है और वह तरीका है कि अगर इसी लोग सवाज चुनाव में बोरकपुर से योगी जी को उतार दिया जाए तो एक तीर से कई शिकार हो जाएंगे एक बार योगी चुनाव जीत कर जब दिल्ली पहुचेंगे तो फिर लखनों के लिए वापसी बड़ी मुश्किल है अब दोस्तो चर्चा यूँ ही नहीं होती खास कर राजनीतिक गल्यारों में कभी भी चर्चा यूँ ही नहीं होती चर्चा होती है तभी जब कहीं दुआ उड़ता है तो दुआ तो है और इस दुआ को आपके लिए खिलियर करने के लिए वाकी क्या होने जा रहा है क्या वाकई अमिश्रा ने मन बना लिया है कि योगी को कैसे न कैसे हटाना है 2024 के आसपास या 2024 से पहले बने चुलाव के बाहने क्या है गुजरात लौबी के मन में प्लैली इसकी चर्चा गुरतपुर में लखनव में दिनली में क्या है यह तस्वीर आपके सामने आज साफ हो जाएगी लखनव से लेकर दिनली तक चर्चा है कि योगी आत्तात को गुरतपुर से लोगसवा में चुनाव लड़ाये जा सकता है गुरतपुर से चुनाव लड़ सकते हैं योगी बनारस से मोधपा और गॉर्टपुर से योगी क्या ऐसा हो सकता है कि क्या योगी जीगो जो अभी मुख्य मंत्री है वो गॉर्टपुर से चुनाव लड़े लोक सभा का देखे दोस्तों क्या नहीं हो सकता राजनीती में किर्किट की तरह ही यह भी संभावनाओं का केल यह भी है और बीजेपी में तो नारा ही बुलंद है कि मोदी है तो मुम्किन है आप ज़रा थोड़ा सा तस्वीर का दूसरा पहलिव देखिए जब ये दूरप्पा जो करनाटक का दिगज लीडर है उसको जब कुर्सी से उता कि मुख्य मंत्री बनाय जाता है तो डिप tadi CM किसे बनाय जाता है देविंदर फढणवीज को। जबकि इनका नारा लग रहा था कि मुमबई में दीविंद और दिल्ली में ञर्णद Champ इसको भी डिप два सेम बना के पीछे धकेलाच जा सकता है तो फिर क्या नहीं हो सकता मद्य प्रदेश में देख लीजिए तीन कैमिरेट मंत्री उतार दिये वहाँ पर और पाथ सांसत कैलाज विजय वर्गिय जैसा राश्ट्य महासचिव उनको विदाइकी पर लोटना पड़ रहा है गुज़ा तवी का जो हुकुम होगा वो करना होगा लखनों में बनेई आप करें कि यूपी में रहना है तो योगी- योगी कहना है लेकिन बीजेपी इस यासत करनी है तो फिर मोधी जो कहेंगे अमिश्चा जो कहेंगे वो करना होगा आज योगी का मतलब है कि बिग किंग ओफ यूपी मतलब उत्तर प्रदेश के बड़े महाराथ एक इतना तागतवर मुख्यमंत्री जो यूपी में पहले कभी नहीं रहा तो अगर योगी इतने तागतवर हैं क्या योगी को भी किनारे किया जा सकता है और क्या ये लोगसवा का चुनाव जब लड़ेंगे योगी जाहिर तो पर जीट जाएंगे तो क्या योगी की फिर लखनव में वापसी होगी गोरतपुर की ट्रेन पकड़ कर फिर सीधे दिल्ली क्या लखनव बीच में आएगा जो स्टेटेजी है गुजरात लॉबी की कि इनको किसी तरह से लोकसभा का चुनाव लड़ा कर इनका यूपी के सीम पत्से अध्याय समाप करो निश्वी तोर पर योगी आधितात वोत्या प्रदेश पे कितने भी ताकत वर हो लेकिन जब अमिश्या की घर जाते हैं तो उन्हें भी जूता बहार उतारना पड़ता है मोदी जी से जब मिलते हैं तो कंदा जुकाना पड़ता है फिर गले में हाथ डाला जाता है और यह दिखाया जाता है यह आप हमारे सामने क्या है और दिल्ली उनको बुलाए गया और अगर वो दिल्ली के जरिये गुरब को जा रहे हैं तो लोटकर लखनों नहीं आएंगे यहीं आजकल उत्तरफी देश में चर्चा है जो शेत्रेंज की बिसात बिचाई जा रही है उसमें क्या योगी के तमाम मोरे पिटने वाले हैं और यह इच्छा यहां गुजराद लॉबी की है अमेशा और मोदी विकल्प के दौर पर केशब प्रशाद मोरे को आगे बढ़ा सकते हैं और मोरे कैबिनेट मीटिंग में भी नहीं जा रहे हैं योगी से सीधे मुँबात नहीं करते योगी जी क्या डंडवत नहीं होते नत्मस्तक नहीं होते केशब प्रशाद मोरे दीपोत सब नहीं गए अयोद्या नहीं गए छोटी दिवाली के दिव मेरट प्रशाद मोरे को आगे करो या दूसरे बेकवर्ट कास्ट के पंकर चौदरी जो राज्य मंतरी हैं केंडर में वह भी एक वो भी इसी फैस हैं तो क्या मेरट प्रशाद में और भी विखलक हैं और क्या मेरट चाहते हैं कि 2024 के बाद ये योगी फेक्टर जो उनकी फ्यूचर पॉलिटिक्स के लिए बहुत नुकसान देश साबित हो सकता है क्या जिस तरह से दिवने फर्णवीज को किनारे किया गया क्या उसी तरह से उसी तर्स पर अब योगी जी की बारी है डेफिनिटली अमेशा इस बात को समझ अब ही नहीं तो कभी नहीं यही आखरी मौका है क्योंकि 2024 का नतीजा क्या होगा यह किसी को नहीं पता अमेशा भी इस बात को जानती है तो जो भी उनके सामने प्रत्रदंद्री खड़ा है उसको वक्त से पहले ही दूर कर दो उसका कद छोटा कर दो शाह की चाड़क के गि निप्टाया गुजरात में आनंदी बेन पटेल को निप्टाया एक नाम थोड़े ही है तो योगी आधितनाथ वो गुरकपुर मट के महिंत ही तो है उतर प्रदेश में ही तो उनकी सियासत है लेकिन जिसका सिकर दिली से लेकर गुजरात तक और समूचे भारत में चलता है वो थोड़े ही ना कमजोर पढ़ने वाला है तो हमेशे इस बात को समझ रहे हैं कि यहीं सही वक्त है जहां पर आपको योगी आतिनाथ को किनारे लगाना है और उसके लिए जो विकल्प की तलाश हो चुकी है उसमें केशब प्रसाद मौरे हो सकते हैं जो इनके सबसे लॉ कि इस स्टेटीजी के कोई अति पिछड़ा भी हो सकता है जिससे वोट बेंग कहीं से भी कमजोर ना पड़े उनका तो कहीं भी ये खेल खेल तकते हैं वो अगर रोईनी कमिशन के रिपोर्ट को टेबल नहीं कर रहे हैं चाती का जो एशू बहुत तेजी से आगे बढ़ र हमें और आपको और या वीडिया को कैसे पता लगेगा जब डिसाइड़ी दो लोगों को करना है अब जब बीजेपी में एक डेमोक्रेटिव सेटप नहीं बचाए मंतरी मंडल और सेंटल एलक्षिंग कबिटी और पार्लिया मेंट्री बोर्ड ये सब नामके हैं इनसे सिर चुनाव लड़े योगी जी और चुनाव जीत गए जीत के योगी जी दिल्ली पहुंचे और उदर मोधी जी बजाए 272 सीटों के 225 पर अटक गए तो क्या होगा ऐसा ना हो जाए कि योगी ही अगले प्रदान मंत्रियों 272 पर तीन सिचुएशन हो सकती है मोधी जीते या मोधी फसे बीच में या मोधी हार के अगर सिचुएशन फस्ती है और 225 या 230 सीटों पर गाड़ी अटक जाती है फिर योगी भी तो हो सकते हैं प्रदान मिलते हैं आरे से उनको भी तो बैट कर सकता है वैसे ये सपना राजणाज सिंग दो बार देख चुके हैं सपना पू लेकिन ये संभावना भली बूद कैसे होंगी अगर गाड़ी अटकेगी तब ही ना और मान लीजिए कि गाड़ी रसातल में चली गाड़ी बिलकुल दोनों पर ये सहित फस गए तब क्या करेंगी योगी आदितना तब तो ना घर के रहे ना गाट के रहे ना दिल्ली के र तो फिर वापस तो आ सकते हैं नो चे महीने तक आप विदाय के संसद दौनों में से कुछ भी चुन सकते हैं तो वह वापस आ सकते हैं लखनों कर सकते हैं एज़ा मुख्य मुंत्री या एक बार अगर वह संसद बन गए दोजाग चौबीस में तो क्या वापसी नहीं होगी रिवर्स नहीं होगा डिजीजन तो दोस्तों ये वन वे ट्रैफिक है ये कमान से निकला हुआ तीर है वापस नहीं आ सकता अगर योगी जी ने अपना दर छोड़ा अपना मठ छोड़ा तो फिर वो औरिजिन वाला ही मठ बचेगा ये बिलकुल तै है तो यह आप पूरी विजेबी उठा के देख लीजी वहां कौन बचा है गटकरी जी थोड़ा बहुत बोल पाते बाकी तो सबके मुँ में लगाम लगी किसी में हिम्मत नहीं है और नरिंदर मोदी के बाद एक बड़ा चेरा योगी जी है तो डेफिनेटली योगी कोई इस तरह कच्छी गोली नहीं खेलें लेकिन अगर ये चूख हो गई और उसमें अगर योगी आदितनाग आ जाके और भगवान ना करे वह दौनों पर ये फस जाते तो फिर लोटने लगबग ना मुम्किन होगा हिंदूस्तान का जो सबसे बड़ा सूभाय उत्तरप्रदेश और ये योगी मोदी की लड़ाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही क्या ये घमासान तेज हो रहा है क्या इसमें पूरी के पूरी बीजेपी की पार्टी डिवाइड है क्या इसमें मंत्री मंडल डिवाइड है कुछ लोग योगी के साथ है बाग की लोग अमिश्या के साथ इस तरह का डिविजन आप लोगों को भी लखनों में दिख रहा होगा अब देखी आये सेके शर्मा जब आये थे तो वह मोधी के कितने खास थे लेकिन उनको योगी ने 6 महिने तक लटका के रखा योगी जीने टाइम ही नहीं दिया उनको मिलने का और फिर अभी दो एक्जम्बल आपके सामने है ओम प्रगाश राजबर और दारा सिंग चोहान दोनों पैचारी कपसे बैठे हैं मिनिस्टर बननी के लिए लेकिन योगी इतनी आसाणी से सरिंडर होने वाले नहीं है लेकिन तलवारें जो खिच चुकी है उसमें अमिशा का परड़ा भारी है क्योंकि यूपी की जो कैबिनेट है और यूपी की जो विदायक है वो जादा अमिशा के साथ दिखाई पड़ते हैं योगी जी अब प्रशाश के अभिकारियों की जरी अपना पुराशाशन और प्रशाशन चला रहे हैं मोदी जी हार जाते अमिशा और मोदी सड़क पर आ जाते और योगी मुख्यमंत्री रहते हैं फिर भाजवा में क्या होगा फिर डैफिनेटली अगर मोदी जी अमिशा हार जाते हैं तो फिर योगी का ही सिक्का चलेगा ये एक बड़ी संभावना है क्योंकि यह भी माना जाता है कि RSS और मोहन भागवत, मोधी जी से खुश नहीं है, गुजाती लौबी से खुश नहीं है, और अगर यह होता है, हालंकि RSS यह कभी नहीं चाहेगा कि सत्ता उसके हाथ से निकले, लेकिन सत्ता अगर निकलती है, फिर RSS योगी आधितनाप पर दाव लगाएगी, बीजेपी के पास प्रचंट बहुमत है, उतर प्रदेश में बीजेपी सरकार 2017 तक कहीं नहीं जारी, कोई गिरा नहीं सकता, तो योगी जी अगर मुख्यमंत्री बने रहते हैं, 2024 में वोधी इलेक्शन खार जाते हैं, तो फिर योगी योगी होंगे, ल लड़ाया गया, साथ साथ सांसाद, राज्य वर्दन सिंग राठवर जैसे, नेता विदाय का चुनाव लड़ रहे हैं राज्यस्तान में, इसी तरच पर, अगर मुधी जी का आदेश आ गया, फोन गुमाया मुधी जी ने, और कहा कि, योगी जी आप गोरकपुर से तो क्या योगी मना कर सकते हैं, क्या योगी जी आज इस हैसियत में है, योगी जी के पास कोई विकल्प है या नहीं है, तो दोस्तों मुझे लगता है कि, योगी नरिंदर मोदी को मना नहीं कर पाएंगी, और फिर उसके बाद उनकी स्ट्रेटेजी बदलेगी, कि अगर व देखते हैं, चौबीस में क्या होता है, लेकिन एक बात ते हैं, जो मैं मानता हूं कि, उत्तर प्रिदेश में, योगी वर्शेज अमिशा, कि जो लड़ाई है, जो जन्ग है, जो तलवारे खीची हुई है, ये गमासान बरता जार, आपकी इसमें क्या राय है, मुझे कमें सब्सक्राइब, आज के लिए इतना ही दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगे हो, तो लाइक जरूर करें, ऐसी और इंफर्मेटिव वीडियो के लिए, चैनल के दूसरे वीडियो भी देखें, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब, और बेल आइकन को दबाना ना बुले, टाटा, बाई बाई